नमस्कार दोस्तों, मैं Narayan Jadhav आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं जेसीबी वाला गुरुजी में। एक्चुअली ये Xpert है, Eco Xpert. तो काफ़ी दिनों से बहुत सारे लोग बोल रहे थे इसका रिव्यू दे दो, कैसा है क्या है। तो ये ऑपरेटर भाई अपने साथ है। क्या नाम है आपका?
अरबाज अंसारी।
इनका नाम अरबाज अंसारी, ये खुद चलाते। अभी जो पुराना मशीन है
76 HP का।
तो उसमें और इसमें कुछ आपको डिफरेंस लगता है क्या?
नहीं ना, वैसा कुछ भी नहीं है, पर इसमें फैशन बहुत चेंजिंग दिया है ना इसका।
हाँ, वो इलेक्ट्रिकल दिया है, ज़्यादा डिजिटल दिया है, क्लस्टर वगैरह दिया है।
हाँ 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 हाँ।
तो इनका तो कहना है सब कुछ बढ़िया है, लेकिन एक बार आपको सब कुछ मशीन दिखाता हूँ। डिटेल्स में रिव्यू नहीं करूँगा क्योंकि मैं जा रहा हूँ दूसरे एक मशीन पे, उसका एक्सल टूटा है। तो जाते जाते दो चार मिनट में आपको सब कुछ दिखाता हूँ, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों ये JCB 3DX का Eco Xpert है,
74 HP का।
का इंजन आता है इसमें। अभी 2022 में बहुत कुछ चेंज हुआ है, वो आपको दिखाऊंगा। हाइड्रोलिक, पहले हाइड्रोलिक पंप जो जॉइंट पे आता था, अभी यहाँ पे दिया है। ये हाइड्रोलिक पंप है मेन, और ये टैंक का सक्शन होज है, ठीक है। और यहाँ पे जो अपना पुराना फिल्टर आता था water सेपरेटर, वो सेम है। फिर यहाँ अल्टरनेटर सेम है। ये गार्ड दिया है, अंदर कुछ जाना नहीं चाहिए इसके लिए। बाकी फ्रंट एक्सल देख सकते हैं, बिल्कुल पुराने जैसा है, यहाँ से भी देख सकते हैं। बाकी ग्रिल वगैरह सब कुछ पुराने जैसा है। और यहाँ से ऑयल फिलअप कर सकते हैं, यहाँ से आप इंजन ऑयल चेक कर सकते हैं। ये TRANSMISSION का बिल्कुल सेम दिया है, उसमें कुछ चेंज नहीं है। हालांकि इसमें इलेक्ट्रॉनिक बहुत ज़्यादा दिया है, सेंसर दिए, ये नोजल अभी इस तरह के आएंगे, इंजेक्टर वगैरह सब कुछ बहुत, मतलब इलेक्ट्रॉनिक बहुत दिया है। और सेफ्टी भी बहुत दिया है, गार्ड है, अंदर कुछ जा भी नहीं सकता इसमें। तो ऐसा ये एयर फिल्टर है इधर। इसमें क्या है,
डीजल फिल्टर है उसमें, हाइड्रोलिक टाइप है।
इसमें हाइड्रोलिक टाकी के अंदर डीजल फिल्टर दिया है, डीजल पंप भी है इसको, जैसे चालू करेंगे वैसे डीजल के लिए मोटर भी है।
हाँ। और इसके, और इसको मतलब जब एयर लेता है तो अपना क्या है, पंप नहीं मारना पड़ता, डायरेक्ट switch से,
हम्म, तो इसका कैसे अपन जो मैन्युअली पंप मारते थे उस तरफ से, तो इसमें वो नहीं है, ऑटोमेटिक switch से वो काम करता है।
डायरेक्ट switch.
जैसे switch चालू करेंगे आपको एक आवाज आएगी मोटर की, तो उस तरह से काम करता है। एक बार अंदर से दिखाता हूँ आपको। ये देखिए क्लस्टर कुछ ऐसा है। क्लस्टर में बहुत ज़्यादा जानकारी दी इस बार। एक बार लाइट चालू करूंगा तो आपको पता चलेगा। ये सारे इंडिकेटर आपको बताएगा, पार्किंग का, सीट पे बंदा बैठा है नहीं है, बहुत कुछ है इसमें। जो पुराने मशीन के मुकाबले बहुत ज़्यादा इसमें इंफॉर्मेशन दी है। ट्रिप के लिए अलग बटन दिया है, फास्ट चलने के लिए अलग दिया है, मीडियम चलने के लिए अलग दिया है।
लोडर का भी इधर है, लोडर का सिस्टम वैसे ही दिया है।
हम्म। लोडर का सेम है ना?
नहीं, लोडर का भी फास्ट और दिया है ना अपना हाई स्पीड और लो लो गियर हाई।
हाँ, तो लोडर में भी आप हाई स्पीड और आ, आ, ये लो स्पीड रख सकते हो, तो वो चेंज किया। बाकी ये लीवर में सेम है ना, लीवर सेम है सब कुछ, बाकी का Easy Shift वगैरह इसमें नहीं है, तो ये चेंजेस है।
हाँ, लीवर में सेम
बाकी की यहाँ का भी सीट, यहाँ का भी लीवर वगैरह सिस्टम सब कुछ सेम सेम है, कुछ दिक्कत नहीं। और सीट कैसा कंफर्टेबल है ना अभी? तो सीट भी ये ऑपरेटर भाई बोल रहे हैं पहले से ज्यादा कंफर्टेबल है। हैंड ब्रेक को थोड़ा सा इधर चेंज दिया है, इस तरह का लीवर दिया है खींचने के लिए, तो वो बहुत चेंज है। एक बार नीचे जाके दिखाना चाहूंगा मैं, क्योंकि नीचे हमारा हाइड्रोलिक पंप था, अब कैसा दिखता है। मैं भी पहली बार देख रहा हूँ इस मशीन को, क्योंकि टाइम नहीं मिलता था, तो इस भाई की वजह से वो हो गया। चलो अच्छी बात है। बाकी केपीसी वगैरह सब कुछ है मैं, ठीक है। बकेट, बूम, सिलकिट, सिलकिट डालने में कोई मतलब दिक्कत नहीं आएगी। ये देखो सिलकिट सेम है, बकेट सेम है, बुशिंग सेम है, कुछ भी चेंज नहीं है। बाकी वहां पे जो लैंप है एलईडी दिया है, एलईडी लैंप दिया है। बाकी साउंड सिस्टम वगैरह सब कुछ,
सब सेम है। ब्लूटूथ वगैरह दिया है सिस्टम, मतलब अभी तो दे रहा है सब में।
अच्छा ब्लूटूथ वगैरह वो सब है, कुछ पुराने मशीन में भी है। एक्सल भी देख सकते हैं आप, नीचे से बिल्कुल सेम है, कुछ भी दिक्कत या। अब यहाँ पे देखो, ठीक है, यहाँ पे TRANSMISSION देखिए, TRANSMISSION भी बिल्कुल सेम दिया है, कोई भी डिफरेंस नहीं है। सिर्फ हाइड्रोलिक पंप हमारा यहाँ बैठता था, अब यहाँ पे हाइड्रोलिक पंप नहीं बैठेगा, ठीक है। बाकी सब कुछ बढ़िया है, अभी तक कुछ दिक्कत नहीं आया है ये मशीन में। देखो आ, कितना घंटा हुआ भाई अभी तक?
ये हजार
हजार सर्विस वर्विस तो एक हजार घंटा चला है, कोई भी कहाँ पे भी कोई भी लीकेज नहीं है।
हुआ है ना।
फिल्टर थोड़ा नीचे दिया है, देखो डीजल फिल्टर ये। बाकी हाइड्रोलिक टैंक के लिए सेफ्टी के लिए ऐसा है। हाइड्रोलिक टैंक भी बिल्कुल वैसे ही है, थोड़े से वो चेंजेस दिए हैं। एक बार मुझे इसका हाइड्रोलिक सिस्टम देखना पड़ेगा, उसके बाद मैं आगे का आपको बता सकता हूँ। बाकी जॉइंट सेम है, यहाँ का सेम है, वहाँ का सेम है। हाँ, लोडर वाल ब्लॉक में कुछ डिफरेंस है, वो आपको मैं बाद में बता दूंगा। मुझे भी इसका स्टडी करना पड़ेगा सबसे पहले, क्या क्या है सर्किट कैसे, उसके बारे में आपको डिटेल्स में बाद में दे दे दूंगा। हाँ, इसमें और अपना एक डिटेल्स में वीडियो भी आने वाला है, Xpert लेना चाहिए या Xpert या कौन सा Extra, वो दोनों में भी मैं आपको बताने वाला हूँ आगे के वीडियो में। तो मुझे लगता है सब कुछ मैंने क्लियर किया है, ये एक बढ़िया बात थी, ये भी आपको मैंने इस वीडियो में कवर किया है। बाकी तो लगभग जब सेम है, चाहे हैंड ब्रेक हो, चाहे आगे का STEERING हो।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज का वीडियो अच्छा लगा है और अरबाज भाई को थैंक्स कहना चाहूँगा, इन्होंने आज तक अपना चैनल नहीं देखा है, लेकिन आज इनको बताऊंगा, तो आप कमेंट भी करना वीडियो पे।
चलेगा चलेगा।
रात तक या कल तक ये वीडियो मैं डाल दूंगा। अ, थोड़ा बहुत कवर किया है, डिटेल्स में ज़्यादा जानकारी जब वक्त मिलेगा तो छोटी-छोटी भी जानकारी सब कुछ बताने वाला हूँ मैं आगे आपको। तब तक के लिए बस इतना ही इस वीडियो में। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।